पटना हाई कोट ने सिवान के चाप धाला के पास बन रहे इस सराय ओपी थाने की नई बिल्दिंग के निर्मार कारे पर रोक लगाने का आदेश 29 फरवरी को चारी किया था इसके बावजूद थाने का निर्मार कारे तेजी से चल रहा है आदेश की कौपी लेकर जमीन के मालिक अधिकारियों के आफिस के चक्कर लगा रहे है कोट के आदेश के नौ दिन बीट जाने के बाद भी प्रसासन कोट के आदेश की तामील नहीं कर रहा है दरसल जिस जमीन पर थाने की बिल्डिंग बनाई जा रहे है उस जमीन पर 2011 से नियाले में केस चल रहा है इसके बावजूद इस जमीन पर पुलिस विभाग द्वारा 2022 में थाने का निर्मार कारे शुरू कर दिया गया जिसके बाद जमीन के मालिक दिस्टिक कोट पहुँचे जहां कोट ने 5 जनवरी 2023 को केस के निप्टारे तक जमीन पर कोई भी निर्मार कारे नहीं करने का आदेश जारी कर दिया जिसके बाद जिला कोट के फैसले को चुनोती देते हुए बिहार सरकार ने हाई कोट में याजका दायर की जस्टिस अरण कुमार जहां की कोट में मामले की सुनवाई करते हुए बिहार सरकार की याजका को खारिज कर दिया और जन्वरी 2023 के सिवान जिला जजज द्वारा रोक के फैसले को फिर से बहाल करते हुए कहा कि जब तक जिला कोट द्वारा मामले का निप्टारा नहीं किया जाता है इस जमीन पर कोई भी निर्मार नहीं किया जाए फैसले के नो दिन बीट जाने के बाद भी थाने का निर्मार धरले से चल रहा है जमीन के मालिक आदेश की कौपी लेकर जिले के बड़े-बड़े अधेकारियों से लेकर थाने तक के चकर लगान है इसके बावजूद भी कोट के आदेश की तामील नहीं हो रही इस जमीन के द्धाना को एलोट कर दिया गया इस जमीन को 175 और 176 नमर ये खेसरा है अभी जो है हम लोग जीला जज के हाँ हम लोग आवेदन किये थे एस्टे लगवाने के लिए एस्टे हम लोग कल लग गया एस्टे लगने के बाद से काम उधर रुख गया था काम रुखने के बाद फिर जो बिहार सरकार जो है अपील क हाई कोट में अपील करने के बाद से फिर बनवाने लगे तो इसके बाद जो है इसके बाद से वहां से भी जो हाई कोट ने जीला जज के जो जो डिसीजन था इस्टे लगवाने का उसको जो है हाई कोट ले बरकरार रखा यह आदेश जो है 29 फरवरी के दिन का है 29 फरवरी 2024 को और यह और यह आभी तक जो है आज आपका नो तारिक हो गया असानी नो तीन हो गया नो तीन 2024 हो गया लेकिन फिर भी जो अभी तक यह लोग तक काम कर रहे सब्सक्राइब करने के बाद भी अभी तक कोई इस पर सुनुआई नहीं हो रहा है करीब नौ दिन बीद चुके हैं काम चल रहा है काम नहीं रुक रहा है मांग करते हैं कि हमारा जमीन जो है हमको दिया जाए हमारा जमीन पर जितना अधिकार है हमको जमीन वापस दिया जाए और इस काम को बंद कराया जाए यह काम बंद कराया जाए हमारे जमीन पर हमारा दाखिल यहाँ पर कब्ज़ हमारा हो हमारा कि उन्तीस तारीक को उन्तीस फरवरी को हाई कोट का अधेस आया काम रोकने के लिए और हम लोगा इस्टेप फिर बहाल होगे जो जीला ज़ा जबाल किये थे उस्टेट मुने स्टेट को फिर उन्हार जीवित कर दिया गया लेकिन अब भी भी काम जो है रुक नहीं रहा है औ किसी से मिलना चार है लेकिन मिल नहीं पा रहे हो लोग और काम जो हमारा रुक नहीं रहा है कोई सुनी नहीं रहा है और इसको जल से जल जितने रुक वाजानी तो हमारी हमारा बहुत बड़ा नुक्सान हो रहा है इसमें